सब्सक्राइब कीजिए टेक्नार रिव्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हिंदी टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हो गैस कैसे आप लोग मेरा नाम अभी शेक है और टेक्नार रिव्यू में आपका स्वागत है तो आज के इस वीडियो में हम करेंगे एक बार फिर से बैटरी ड्रेन टेस्ट और इस बार हमारे पास है पांच फोन्स यहां पर आप देख सकते तो पहला जो है वह है पोको एफ 5 पांच फोन्स में हम करेंगे एक्स्ट्रीम बाठरी टेस्ट और हम देख लेंगे के कौंसा फोन होता है विनर हमारे घ्रेडिन टेस्ट में तो वीडियो को एंंत कर देख रिए पर यह उस्त्रेवर पीर इंस्ट्राइम को फॉलो कर लीजिए वृर 5000 एमेज का बैटरी उसके बाद है Xiaomi Redmi Note 5 Pro जिसमें अगें 6 इंच Full HD Plus डिस्प्लेइ, Snapdragon 636, 6GB RAM के साथ मिलता है 4000 एमेज का बैटरी, एक दर मिडल में है Xiaomi Mi A2 और उसके साथ आता है 6 इंच का Full HD Plus डिस्प्लेइ, Snapdragon 845 और 4000 इमेज का बैटरी और फाइनली ऑन दी एक्स्रीम राइड है हमारा OnePlus 6 जो है अगें 6GB RAM वाला वेरियंट और इसमें मिलता है 6.28 इंच का Full HD Plus डिस्प्ले, Snapdragon 845 और 3300 इमेज का बैटरी तो हर एक फोन में बैटरी 100% तक फुल्ली चार्जड है तेस्ट को स्टार्ट करेंगे हर एक फोन में Wi-Fi, Bluetooth, और फ्लैश्लाइट और व्लामाट को अज़िए नाष चलले जाएंके डिर्कली इंस्टार में तो हर एक फोन में हम गों सी अच्प्पान गों 12 का प्रजिल रहें और इंस्टेग्रम कед इस्कोर पेज में जाके हर एक में हम स्क्रॉ्ल करते रहेंके इंगा तो चले जाएंगे फेस्बूक में और हर एक फोन में चला लेते हैं फेस्बूक और अगें 10 मिनिट्स तक हम कंटिनुसली फेस्बूक यूज करते रहेंगे और पेजस को स्क्रॉल करते रहेंगे एक्चुली ऐसे सोशल एप्स यूज करने से उतना भी बैटरी ड्रेंड किसे भी फोन में नहीं होता है सो 10 मिनिट्स फेस्बूक यूज करने के बाद बैटरी को बिना चेक हम डारेक्ली चले जाते हैं एंट टू बेंचमार्क में और हर एक फोन में चला लेते हैं बेंचमार्क तो एक बार टेस्ट कंप्लीट हो जाने के बाद हम एक बार फिर से चला लेते हैं ताके हम मोर प्र 6 में है 86% तो test को continue करते है with Asphalt 9 और हर एक phone में चला लेते Asphalt 9 को और हम continuously 15 minutes तक Asphalt 9 खेलते रहेंगे तो just like हमारा previous battery drain test इसमें भी हम gaming करने के time touchscreen को use करते रहेंगे कज जब हम actually games खेलते है phone में तब हम touchscreen को भी use करते हैं जिसके लिए भी battery drain होता है so हम इस test के द्वारान हर एक phone में touchscreen को use करते रहेंगे तो continuously 15 minutes तक Asphalt को खेलने के बाद हम directly चले जाते Clash of Clans में और उपर में हर एक phone की battery level को आप देख सकते है तो Clash of Clans में हम troops बना के 20 minutes तक continuously attack करते रहेंगे और ये game आज भी कुछ लोग खेलते हैं और जो लोग खेलते हैं उनको पता है कि ये बहुत ही addictive game है और लोग घंटे भर इसको खेलते रहते हैं और phone की battery भी काफी ज्यादा drain होता है और इसलिए हमने किया है Clash of Clans को हमारे इस टेस्ट में तो 20 minutes तक continuously Clash of Clans को खेलने के बाद हम चले जाते YouTube पे और चला लेते हमारा एक video और 15 minutes तक continuously video देखते रहेंगे हर एक phone में तो एक video खतम हो जाने के बाद हम चला लेंगे और एक video तो overall 15 minutes तक videos हर एक phone में देखते रहेंगे तो 15 minutes के बाद Zenfone में है 80% Note 5 Pro में 74% Mi A2 में 66% Poco में 76% और OnePlus 6 में 69% और तो continue करते हैं हमारा test most battery draining game के साथ जो है PUBG Mobile और game की graphic settings में हमने हर एक phone की max graphics मतलब जिस phone में जहां तक maximum graphics supported है उसमें हमने set कर दिया है हर एक phone को squad match केलते हैं हर एक phone में पर जैसे आप देख पा रहे हैं के यहां पर 5 phone है और बस दो हाथ से में हर एक phone में इसको खेलने ही पाऊंगा पर जैसे मैंने बताया हर एक में हम touch screen को use करते रहेंगे ताकि हम battery को ज्यादा drain कर पाए तो यह almost 1.5 hours मतलब देर घंटा continuously PUBG को खेलने के बाद मुझे लग रहा है कि हर एक phone का हाल खड़ाब हो गया है तो battery level आप देख सकते एक phone के लिए equal रखने के लिए हम 1080p वीडियो शूट कर रहे है इन फोन में तो उपर में आप देख सकते है वीडियो रिकॉर्डिंग का टाइम और 10 मिनिट तक हम continuously ऐसे रिकॉर्ड ओन करके रखेंगे और बीच-बीच में टैप टू फोकस भी करते रहेंगे पर जैसे आपको पता है जैन फोन में टैप टू फोकस नहीं होता है तो वो टैप करने से वीडियो के बीच पिक्चर खीच लेगा एन्वेज तो 10 मिनिट रिकॉर्डिंग हो जाने के लेंगे और उसके साथ स्क्रीन के ऊपर टाइम भी देख लेंगे जिसके अकॉर्डिंग हम एड दे एंड आपको हर एक फोन की स्क्रीन ओन टाइम बताएंगे तो कंटिनूसली 10 मिनिट हम रेमेन अडवेंचर्स खेलेंगे पर अरौन 9 मिनिट पर मी एटू दिखा दिया है 5% बैटरी वर्निंग तो मी एटू की स्क्रीन ओन टाइम को चेक कर लेता है और अभी मी एटू में स्क्रीन ओन टाइम है 3 hours 34 मिनिट और टाइम हुआ है 7 24 पीम तो कंटिनू करते हैं टेस्ट को और रेमेन अडवेंचर से चले जाते हैं मेजर मेहम 2 में तो यह जो गेम है य मी एटू हो गया है शट डाउन और इसको हम कर देते हैं फेस डाउन तो कंटिनू करते हैं मेजर मेहम को इन चार फोन में चला के तो 15 मिनिट हो जाने के बाद हम चले जाएंगे एक बार फिर से एंटीटू बेंचमार्क में और वन प्लस में जैसे आप देख सकते हैं बहु और ना हम जल्दी से चेक कर लेते हैं वन प्लस 6 की स्क्रीन उन टाइम तो जैसे आप देख सकते हैं टाइम हुआ है 7.55 पीम और स्क्रीन ओन टाइम है 4 आवर्स 5 मिनिट्स तो हम चले जाएंगे एक बार फिर से एसफल्ट 9 में और कंटिनूसली 5 रेसेस को खेल लेंगे एस चीज़ जो मैंने देखा इस टेस्ट के टाइम वह है कि वन प्लस की लास्ट जो वन परसेंट बैटरी होता है वह एराउंड 20 मिनिट्स तक रहता है इवन ऑन एसफल्ट 9 मुझे लग रहा है कि वन प्लस की बैटरी है वह और भी इंप्रूव हुआ है जो रीसेंटली जो अ नोट 5 प्रो में है 13 परसेंट और जेंफोन में अभी भी है 32 परसेंट बैटरी लाइफ तो अभी फाइनली चला लेते हैं पब जी एक बार फिर से और जो लास्ट ड्रॉप बैटरी जूस बचा है उसको भी ड्रेन कर देते हैं तो बस पब जी का लोडिंग स्क्रीन आते ही 1 प्लस 6 भी हो गया है शट डाउन और इसको भी मी एटू की तरह कर देते हैं फेस डाउन नाव करते हैं पब जी मोबाइल इन तीनों फोन में और 20 मिनिट्स तक पब जी को कंटिनूसली खेलने के बाद पोको में बैटरी लेवल है 5 परसेंट नोट 5 प्रो में है 2 परसेंट और जेन फोन में अभी भी है 26 परसेंट तो हम अभी पोको और नोट 5 प्रो की स्क्रीन ओन टाइम को चेक कर लेंगे तो टाइम हुआ 8.31 प्यम और दोनई फोन में है 4 आवर्स 40 मिनिट्स का स्क्रीन ओन टाइम तो कंटिनू करते हैं हमारा पबजी गेमपले और एक मैच को चला के और देखता है कब तक यह दोनों फोन के बैट्री के साथ तक कर दे सकता है तो कुछी दियर में Kaiser 3 प्रों बंद हो और असको हमने कर दिया वह देव और कंटिनू करते हैं हमारा टेस्ट पोफोन के बीच तो आलोप फैस फोन पोन होने के दस मिनिट बात पोफो भी हो बढ़िया है तो 33 मिनिट्स PUBG खेलने के बाद बैटरी लेवल है 8% में तो इस लाज ड्रॉप को हम इंटेंसली ड्रेन करेंगे एक बार बेंचमार्क रण करके पर एक चीज जो मैंने देखा इस टेस्ट के टाइम जेन फोन में 10% बैटरी वर्निंग के बाद अगर आप बैटर खेल रहे थे और 10% का बैटरी वर्निंग आ गया था उसके बाद से बहुत ज्यादा लाग होना स्टार्ट कर दिया तो यह चीज आपको ध्यान में रखना है कि 10% के बाद गेमिंग पर्फॉमेंस जैन फोन की काफी ज्यादा डिग्रेड हो जाता है जिसके वज़े से यह ल और 37 मिनिट्स और वैट तो चले जाता है एसफल्ट में और कंटिनूसली 3 रेस को कंप्लीट करने के बाद जैन फोन की बैटरी है 2% में और यह लास्ट ड्रॉप को एक बार फाइनली बेंचमार्क चला के ड्रेन कर देता है सच में इसका बैटरी जो है वो ड्रेन टेस्ट क वी कर देता है स्कृत है तो नाव इंस टाइम स्क्रेश में कितना स्क्रीन charryon पन मेला है मिये toは मैं हम स्कृन उन टाई मिला है 3 hours 42 minutes बंड हुआ है वान प्लस Siqs और इसने दिया है 14 domain अनomo řो अरो इसमें मिला है हमें 4 आवरs 43 बंट्स उसके बाद हम अग कर बनर देशि म जिसमें हमें मिला है 4 hours 53 minutes और finally हमारे battery drain test का winner Zenfone Max Pro M1 जिसमें हमें screen on time मिला है 5 hours 51 minutes तो यही था extreme battery drain test इन 5 फोंस में से Poco F1, Redmi Note 5 Pro Zenfone Max Pro M1, Mi A2 और OnePlus 6 तो पिछली बार के तरह इस बार भी Zenfone Max Pro M1 है हमारे battery drain test का विनर पर एक चीज़ जो मुझे disappoint किया वो है कि पिछली बार जब हमने battery drain test को किये थे तब Zenfone Max Pro M1 में हमें screen on time मिला था 6 hours 34 minutes और इस बार जासे हमने किये अब हमें मिला है 5 hours 51 minutes तो बहुत ही कम मिला है हमें screen on time इस बार तो मुझे लग रहा है कुछ software issues के वज़े से या फिर कुछ software update जो लेटे test में और Poco F1 का battery भी बहुत ही बढ़िया है तो आपको कैसा लगा हमारा यह battery drain test हमें जरूर बताएए comment section में और यहीत आज के वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कर लिजिए और इसके साथ हम इस वीडियो को end करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में